नमस्कार आप देख रहे हैं तेज़ खबर 24 और वक्त है खबरों का रिवत जिले के लौर्थाना शेत्र के पलिया गाउं में शुक्रवार की शाम दो कारों में भी इसर टकर हो गई इस तड़ा खाथ से म्याधा दर्जन से जादा लोग जख में हुए हैं इस्तानी लोगों की मदद से घायलों को कार से बाहर निकाला गया और घटना की सूचना पुलिस को दी गई मौके और कौंची पुलिस ने सबी घायलों को प्चार के लिए अस्पताल में दाखिल कराया है बताया गया है कि एक कार रिवा से मिर्जापूर के ओर जा रही थी जबकि दूसरी कार रॉंग साइट से रिवा की ओर आ रही थी जिसके चलते ही ऐसा रखाथ सा हो गया है गटना को लेकर लौर थाने के रवनात गन्चोगे प्रभारी महेंदर बागरी ने जानकारी देते हुए बताया कि दोनों ही कार सवार लोग मिर्जापूर के थी एक कार रिवा से मिर्जापुर जा रही थी जब कि दूसरी कार मिर्जापुर से रिवा की ओर जा रही थी इसी दोरान पलिया गाउं के सम्मी पर यह हाथ सा हो गया एक कार में 5 लोग सवार थे जबकि दूसरी कार में 2 लोग सवार थे इस सड़क हाथ से में सभी को चोते आई हैं जिसमें से एक महिला की हालत गंभीर बनी हुई है गटना के सूचना पर मौके पर पुलस पहुची थी और सवी घालों को उपचार के अस्तोतार में भरती करा दिया गया है जबकि कारों को कबजे में ले लिया गया है और मामले की जाज की जा रही है कर दो